नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित बर्मन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Birds Care and info. तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि ठंडे के मौसम में अपने Parrot की केयर कैसे करें, उनका रख रखाव कैसे करना है, क्योंकि अगर सर्दी के मौसम में अपने Parrot की केयर ना किया जाए तो वो बहुत जल्दी बीमार हो सकते हैं। इसलिए ख़ास करके ठंड के मौसम में अपने Parrot की केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो वीडियो के एंड तक बने रहे, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, धीरे धीरे ठंड का मौसम आ रहा है और अगर इस बदलते मौसम में अपने Parrot का ठीक से केयर ना किया जाए, सही से रख रखाव ना किया जाए तो वो बीमार भी हो सकते हैं। सबसे पहले तो इस बदलते मौसम में अपने Parrot को डेली नहलाने की ज़रूरत नहीं है। वीक में एक बार या दस दिन में एक बार नहलाया जाए तो भी चलेगा। वो भी नहलाना उस दिन है जिस दिन अच्छा धूप खिला हो। और Parrot की कभी भी दोपहर के टाइम में न नहलाएं, हमेशा उसे आठ से दस बजे के बीच में नहलाएं और नहलाने के बाद उसे धूप में रख देना है जब तक वो सूख ना जाए। इसके अलावा Parrot को नहलाने का पानी हल्का गर्म होना चाहिए, मतलब ना ठंडा ना ज़्यादा गर्म, बिल्कुल रूम टेम्परेचर में होना चाहिए। पानी ज़्यादा गर्म होने से उसके फेदर डैमेज हो सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि इस बदलते मौसम में अपने Parrot का रख रखाव कैसे करना है। तो सबसे पहले हम सुबह के टाइम से शुरू करते हैं। तो सुबह के टाइम में जैसे ही धूप निकलता है, अपने Parrot को जाकर सनलाइट में रख देना है। फिर दोपहर के टाइम में उसे सनलाइट में नहीं रखना है, बल्कि उसे नॉर्मली रूम में रखना है, फ़ैन ऑफ करके। इसके बाद रात के समय में अपने Parrot के केज के ऊपर एक कपड़ा रख देना है, लेकिन थोड़ा ओपन रहना चाहिए ताकि उसे सांस लेने में प्रॉब्लम ना हो। तो ये थी रख रखाव की बात की अपने Parrot का रख रखाव कैसे करना है। अब हम बात करेंगे कि सर्दी के मौसम में अपने Parrot को क्या खिलाना चाहिए। इसके लिए मुझे अलग से वीडियो बनाना होगा, लेकिन इस वीडियो में मैं बेसिक सा बता देता हूँ। सर्दी के मौसम में कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा सीड्स दें। सीड्स में सनफ्लावर सीड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर फ्रूट सर्दी के मौसम में अपने Parrot को कभी भी रात के समय ना दें, इससे उन्हें सर्दी लग सकती है। फ्रूट्स दोपहर के टाइम में दें तो ज़्यादा बेहतर होगा और सॉफ्ट फ्रूट सुबह के टाइम में देना है, सीड्स रात में देना है। लेकिन मैं इस पर डिटेलेड वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं।
आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you.